हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है थिंक Positive में। अगर आप डीएल टेस्ट के लिए पहली बार जा रहे हैं या पहले दे चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं। पहली चीज जो आपको करनी है वो है आपको अपना ओवर कॉन्फिडेंस खत्म करना है। ज़्यादातर क्या होता है कि लोग ओवर कॉन्फिडेंस में जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि मैं अब तो बहुत दिनों से driving कर रहा हूँ और मैंने बहुत अच्छे से सीख लिया है तो जाऊँगा और आराम से जो है इसको क्लियर कर दूंगा। तो वो कई मिस्टेक्स उसमें कर देते हैं और हड़बड़ाहट में वो कहीं बॉर्डर पे टच हो जाता है या गाड़ी बॉर्डर के ऊपर चढ़ जाती है या फिर वहीं पे वो फेल हो जाते हैं। तो ना तो आपको ओवर कॉन्फिडेंस हो, होना है और ना ही आपको अंडर कॉन्फिडेंस होना है। आपको कॉन्फिडेंट रहना है कि आपको पास करना है। ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है क्योंकि driving test में 95% लोग जो हैं फेल हो जाते हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में। तो आपको सिर्फ कॉन्फिडेंट रहना है। दूसरी जरूरी चीज है स्पीड। बहुत बार ऐसा होता है कि लोग बहुत तेजी से टर्न कर रहे होते हैं क्योंकि ये जो 8 सिंबल है इसको आपको कंप्लीट करना है, तो ये एक्चुअल में कहीं पर ऐसा जनरेट नहीं होता है। बहुत ही रेयर केस में ऐसा इस तरीके का जो पैटर्न है वो देखा गया है। सो आपको वहाँ पर जो गाड़ी चलानी है वो फर्स्ट गियर में चलानी है और बहुत स्लो स्पीड में चलानी है। वहाँ पर बहुत तेजी से नहीं चलाना है क्योंकि अगर तेजी से चलाएंगे तो आप टर्न प्रॉपरली नहीं कर पाएंगे और वहाँ पर टर्निंग की जरूरत पड़ेगी। और एक्सेलरेशन का इस्तेमाल नहीं करें क्योंकि फर्स्ट गियर पे आपको 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिलती है, आपको उसी पे ही टेस्ट को कंप्लीट करना चाहिए। तीसरी बहुत इंपॉर्टेंट बात, आपको अपने मिरर्स को इस तरीके से एडजस्ट करना है कि अपना लेफ्ट मिरर जो है आप अपने टायर्स को देख सकें और अपने राइट मिरर से भी अपने टायर्स को देख सकें। इससे क्या होगा कि जब आप ड्राइव कर रहे होंगे तो आपको जो बॉर्डर है वो आप देख सकेंगे, तो टर्न करने में आपको आसानी होगी। क्योंकि अगर आप अंदाजे से चलाएंगे तो कहीं ना कहीं आप टच हो जाएंगे और वहीं आप फेल हो जाएंगे और फिर आपको दोबारा से टेस्ट के लिए आना पड़ेगा, फिर से फीस देनी पड़ेगी और ये कई बार आपको ये प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। तो एडजस्ट योर मिरर, आपको इस तरीके से मिरर को एडजस्ट करना है कि आप प्रॉपरली रेयर टायर्स को देख सकें और इसकी प्रैक्टिस आपको कर लेनी है। चौथी बहुत ज़रूरी बात है, आपको सब 4 मीटर छोटे व्हीकल का इस्तेमाल करना है। हालांकि वहां पर जो ट्रैक की विड्थ होती है वो 8 फीट के करीब होती है, लेकिन आप छोटा व्हीकल लेंगे तो आपको टर्निंग में आसानी रहेगी। और छोटे व्हीकल्स में लाइक आप कोई भी छोटा व्हीकल ले सकते हैं, मारुति का कोई भी व्हीकल जो है आप लेके जा सकते हैं, इसे टेस्ट को पास कर सकेंगे। बड़े व्हीकल में क्या होगा कि उसकी विड्थ थोड़ी सी ज्यादा रहेगी comparison to small vehicle, test में पास होने के चांसेस जो हैं आपके घट जाएंगे। पांचवी बहुत जरूरी बात है वो है आपको टर्निंग और रिवर्स हैंडलिंग पे काम करना होगा। आपको रिवर्स के लिए प्रैक्टिस करनी होगी कि आप एस शेप को फॉलो कर सकें। मतलब आपको जो है प्रैक्टिस में एस शेप को फॉलो करना है रिवर्स करते हुए, क्योंकि वहीं पे जब आप रिवर्स कर रहे होते हैं तो आप, क्योंकि वो रिवर्स इतना शार्प होता है कि आपने वैसे कभी रिवर्स किया नहीं होता है एक्चुअल में, तो वहां आप फेल हो सकते हैं। तो रिवर्स की आप प्रैक्टिस जरूर कर लें।
और जो फॉरवर्ड टर्निंग है उसके लिए आपको एस पैटर्न तो फॉलो करना है, मतलब कि रोड के सेंटर से नहीं करना है। आपको जब एज पे होंगे तो थोड़ा साइड में, हल्का सा साइड में लेके जाएंगे, जिससे वो बॉर्डर पे टच ना करे और आप उसको स्मूथली अपने व्हीकल को आगे निकाल सकें। तो ये सारे पांच पॉइंट्स अगर आप फॉलो करते हैं तो मैं आपको गारंटीड बता रहा हूं कि आप टेस्ट में पास हो जाएंगे। Wish you all the best, thank you so much.